शो के होस्ट सल्मान खान ने कराया है एली गोनी को उनकी गलती का एहसाद दरसल जैसमीन भसीन की एंट्री के बाद से वो जिस तरह से जैसमीन के साथ पेश आ रहे थे वो सल्मान खान को बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा और इसी बात पर वो बात करते हुए नजर आए वीकन के वार में उन्होंने अली गोनी को समझाया कि वो जैसमीन के साथ काफी रूड बिहेव कर रहे थे यहां तक कि वो जैसमीन की बात सुनने को भी तयार नहीं थे इतना ही नहीं सल्मान खान ने तो ये तक कह दिया कि जैसमीन को नेगिटिव बनाने वाला और जैसमीन की छवी को नेगिटिव दिखाने वाला अगर कोई शक्स है तो वो अली गोनी ही है जिस पर एलिगोनी कहते हैं कि उन्हें अपनी गलती का एहसास है इतना ही नहीं वो सल्मान खान के सामने जैस्मीन भसीन से माफी मांगते हुए नजर आते हैं एली गोनी ने जैस्मीन भसीन को सोरी कहा है और रियलाइज किया है कि वाकई उन्होंने जैस्मीन की कुछ बातों को इगनोर किया ऐसा उन्होंने सल्मान खान के कहने पर किया दोनों के बीच काफी सारे emotional moments भी देखने को मिले वीकेंड के वार में वेल एली गोनी ने मांग ली है जैस्मीन से वाफी अब घर से निकरने के बाद कैसी होगी इन दोनों की equation इसका पता आने वाले वक्त पर चलेगा स्टोरी को लेकर अपना feedback नीचे comment section में जाकर जरूर दे और हमारे चैनल को भी subscribe करें ताकि आप तक पहुंचता रहे हमारा हर लेटिस्ट अपडेट